कुछ नहीं
हमारे लड़के के मारने में जो थाना प्रभारी प्रभात है उसका भी हाथ है।
अच्छा प्रभात कहाँ थे थाना प्रभारी।
हाँ उसका भी हाँ उसका भी हाथ।
अभी हम लोग सूरजकांत के घर पे हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ये मामला कितना तुल पकड़ा हुआ है। सूरजकांत को किस प्रकार से बेरहमी तरीके से हत्या कर दिया जाता है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सूरजकांत एक लड़की से प्रेम किए, उसके बाद उससे विवाह किए। गांव की ही लड़की थी, बगल बगल में उनका घर है। उसके बाद अपना चाचा भी दुश्मन हो गया। अपना चाचा कैसे दुश्मन हो गया वो पुरानी कहानी है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग सूरजकांत के घर पे हैं। ऊपर घर दिखा दीजिए, सूरजकांत के घर पे हैं। ये देख सकते हैं कि किस प्रकार से बेरहमी तरीके से उनका हत्या किया गया। ये बाइक है, ये सूरजकांत जी है और यहाँ पे फोटो लगा हुआ है सूरजकांत के। देख सकते हैं यहाँ पे अभी अभी भी यहाँ पे कोई लोहे का रड पड़ा हुआ है। यहाँ पे लोहे का रड, उसी रड से मारा गया है और गोली गोली से भी मारा गया है। ये है उनके चाचा का घर, जो सूरजकांत के चाचा थे, उनके चाचा का घर है। अभी देख सकते हैं अभी लोग फरार चल रहा है। पता नहीं इस कलयुग में चाचा भतीजे का रिश्ता अब कलंकित होते नजर आ रहा है कि कैसे लोग भरोसा करेगा अपने चाचा पे, अपने चाचा पे लोग कैसे भरोसा करेगा। अभी हम जा रहे हैं, अभी वो एक घर हुआ, दो घर चाचा का और एक तीसरा घर। और कौन सा घर है बाबू उनका? कौन वाला? कौन वाला? है वाला, है है उजर वाला। देख सकते हैं यहाँ पे ये चौथा घर हो गया और ये पांचवा घर। पांचवा घर अंजलि का है। इसी घर की अंजलि है। इसी यहीं से उनका प्रेम कहानी का शुरुआत हुआ। और कैसे देख सकते हैं अभी ताला बंद है यहाँ पे। यहाँ का लोग जो है कि फरार चल रहा है। किस प्रकार से सूरजकांत को बेरहमी तरीके से मार दिया गया। सूरजकांत की जो प्रेमिका है, उनकी पत्नी है, वो अभी सात महीने की गर्भवती है। अपना ही पिता अपना ही पिता अपने बेटी का सुहाग उजाड़ दिए और उनको विधवा बना दिए। किस प्रकार से, अब किसके सहारे, उनको सोचना चाहिए था। यहाँ पे दो मिनट के लिए सोचना चाहिए था कि क्या होगा उसके बाद। अपने बेट किसी के बारे में नहीं सोचते, अपने संतान के बारे में सोचते। यहाँ पे वो कुछ नहीं सोचे और उनको मार दिए। यहाँ पे देख सकते हैं ज़्यादा दूरी नहीं है, दो तीन घर दूरी है उनको। हालांकि प्रेम करना नहीं चाहिए था, गांव में गांव में ही शादी करना उनको उनके जीवन का काल बन गया। किस प्रकार से प्रेम के कहा जाए कि आर में उनको मार दिया गया। उनके चाचा का है, चाचा किस लिए दुश्मन बने पता नहीं। उनके पापा जी से बात करने का प्रयास करेंगे कि चाचा आखिर क्यों दुश्मन बन जाते हैं, चाचा क्यों दुश्मन बन गए। अपने ही भतीजे को बेरहमी तरीके से मार दिए और उसमें सम्मिलित थे। बताया ऐसा जा रहा है कि पूरा जो है कि खेल उन्हीं का रचा हुआ है। भाई अगर भाई का भेद अगर खोलने लगे तो वो उनके लिए घातक बन सकता है, अपने भाई के लिए, अपने भतीजे के लिए। बाकी उन सूरजकांत के पिताजी से बात करने का प्रयास करेंगे कि किस प्रकार से भाई क्यों दुश्मन बन गए। कैसे चाचा, क्या हुआ, क्यों दुश्मन बन गए भाई?
देखिए, मेरा नाम दिलीप गिरी है, घर चपरैठा, थाना रसूलपुर। ये सब जो है बहुत प्लानिंग से हुआ है।
हम्म।
जो भी ये घटना हुआ है प्लानिंग से हुआ है।
हम्म।
कब आ रहा है, कैसे करना है, करने के बाद कहाँ जाना है, कैसे छिपना है, बहुत माने बहुत प्लानिंग से, टाइम के हिसाब से बहुत प्लानिंग करके ये घटना हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जो रहा मेरा भाई का सवाल, तो गांव का दबंग है।
हम्म। हम्म। आपका अपना भाई?
नहीं, वो, वो भूषण भूषण गिरी।
हम्म। अच्छा, वो भूषण गिरी जो मारने में उसका हाथ है।
जी जी जी। तो जो हाईवे पर दुकान है उसका, बाबा हार्डवेयर के नाम से है, लेकिन वो दारू हार्डवेयर के नाम से, वो दारू वहाँ बेचता है, खुलेआम दारू बेचता है।
हम्म। अच्छा। अच्छा। हम्म हम्म।
जानते हैं इस दारू का दुकान पर जहाँ दारू का धंधा चले वहाँ तो लोगों को गलत प्रवृत्ति के आना जाना, लोगों को मिलाना, पटीदार को फोड़ करके एक साथ रखना।
वहाँ गलत प्रवृत्ति के लोग रहते हैं। हम्म। हम्म
ये गांजा का व्यापारी है, वो दारू का व्यापारी।
हम्म। अच्छा, आपके भाई गांजा के व्यापारी थे।
गांजा का वो डिब्बा डिब्बी दूध दारू ले करके जाता है, उसी में दारू और गांजा बेचता है।
हम्म।
हैं, उन लोगों का जो है दोनों का ये कारोबार है।
आपका दुश्मनी आपके भाई से कब शुरू हुआ?
अरे भाई से मान लीजिए, भाई से तो हमेशा थोड़ा मोटा मोटी आपस में होता ही है।
हम्म। हम्म हम्म।
और वो जो है वो मास्टरमाइंड है, मास्टरमाइंड मिला करके इसको आप पूरा प्लानिंग से ये घटना की अंजाम दिया है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
ये जो घटना हुआ है हाईवे पर उसका घर है, और घर के सामने गाड़ी से घसीट कर निकालना और
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। हाईवे पर वाला घर किनका है?
भूषण गिरी, भूषण गिरी का लड़की का चाचा का वहाँ सब था, उसका बाप भी था लड़की का, उसका भाई भी तीनों चारों था, ये उत्तम और इसका छोटा लड़का दीपू भी था, पूरा औरत भी सब थी वहाँ।
भूषण गिरी का, वो लड़की के चाचा का। हम्म। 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 अच्छा, देखा जा सकता है वीडियो में किस प्रकार से औरत लोग जो है कि लाठी डंडे को लेकर के भाग रही है सीसीटीवी में।
हाँ हाँ, औरत भी थी। अब पूरा प्लानिंग से ये घटना को अंजाम दिया गया है, पूरा प्लानिंग से घटना का अंजाम दिया गया है।
हम्म। हम्म।
सबसे मेन बात है, लड़का तो मेरा तीन है, तीन में सबसे लड़ला लड़का ये मेरा सूरज था।
हम्म। हम्म।
सूरज नाम चुन करके रखे थे सूरज, और सूरज जैसा ही था।
हम्म।
ये गांव का समाज सेवी लड़का था।
हम्म।
गांव के लिए पूजा पाठ हो, कोई कार्यक्रम हो, सरस्वती पूजा, दुर्गा पूजा, छठ पूजा, जो भी हो, एक लड़का से पूछ लीजिए किसी से खड़ा होकर के ये सूरज कैसा था।
हम्म। हम्म।
हालांकि आप लोग इनके व्यक्तित्व को नहीं जान सकते, हम यहाँ पे आए हुए हैं तो देख रहे हैं इनके विचार को, व्यक्तित्व को, ऐसे भले लोगों को किस प्रकार से वो दुष्ट आदमी लोग जो है कि इनको अपना शिकार बना लिया। अच्छा चाचा क्या कहिएगा, लोग डराने का भी प्रयास कर रहे हैं, गोली से वार भी कर रहे हैं, वो फायरिंग भी कर रहे हैं।
अभी भी अभी कल ना परसों का बात है, दो बजे दिन में फायरिंग होने लगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तीन फायरिंग हमारे घर के पीछे हुआ।
अच्छा।
और चार फायरिंग इधर पश्चिम हुआ।
हम्म।
मुखिया जी यहीं थे, मुखिया जी के सामने का बात है।
हम्म। अच्छा, मुखिया जी भी फरार हो जा रहे हैं।
हाँ, मुखिया जी भी भाग गए, आवाज़ सुन करके मुखिया जी भी चले गए, बताए जी हाँ हमारे सामने आवाज़ हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जो मीडिया वाले भी भाग गए, बहुत मीडिया वाले लौट गए।
हम्म।
मीडिया वाले इधर से गए, बोले जी यार फायरिंग हो रहा है, तो वो भी लौट गए।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो समझ लीजिए आज के डेट में हम जो यहाँ बोल रहे हैं, घर से निकल रहे हैं, कहीं जा रहे हैं, तो मीडिया वालों के भाई के बंधु के सहारे जा रहे हैं, इन्हीं लोगों के सहारे जा रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और हमारे लिए कोई सुरक्षा नहीं है, थाना हो या कुछ भी हो।
अच्छा, आपका डिमांड था, क्या हुआ सुरक्षा का, कुछ मिला कि नहीं?
नहीं, सुरक्षा क्या मिला है, कुछ भी नहीं मिला है।
हम्म।
दिन में चौबीस घंटा में कोई नहीं आता है यहाँ, कोई नहीं, कोई प्रकार किसी प्रकार का।
कोई नहीं आता है।
दरोगा जी ये कह रहे हैं आप लोग यहाँ से चले जाइए, ये बात कह रहे हैं, यहाँ मत रहिए, खतरा है, ये बात तो कह रहे हैं।
हम्म। हम्म। खतरा है। अच्छा, वो भी डरा रहे हैं क्या?
हमारे चाहे जो भी हो, ये बात आकर के कह रहे हैं जी आप लोगों का जान का खतरा है, यहाँ से चले जाइए।
हम्म। अच्छा, ये सब चीज़ प्रशासन के लापरवाही से हुआ है क्या कुछ?
प्रशासन का तो बहुत लापरवाही है।
हम्म।
जिस घटना स्थल पर जो सूरज का घटना हुआ है, उसी का घटना स्थल पर सेम, लेकिन उस समय मौत नहीं हुआ था, मर्डर नहीं हुआ था, बाल बाल हमारा लड़का बच गया था।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म। आ, कुछ दिन पहले भी हुआ था वार।
लेकिन आज से छः महीना पहले उसी घटना स्थल पर, घर के सामने हाईवे पर, तो उस समय हमारा दोनों लड़का बाल बाल बच गया, निकल गया, गाड़ी टूट फूट गई।
अच्छा। हम्म। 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 हम्म।
लेकिन अगर उस समय अगर कार्रवाई होता, हम केस किए थे, थाना पर जा कर के हम केस किए थे, लेकिन दरोगा जी मैंने केस तो लिख लिए, इंस्पेक्टर बीस पच्चीस हज़ार रुपया लेकर केस को ख़त्म कर दिया, रफा दफा कर दिया था।
हम्म। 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 अच्छा।
अगर रफा दफा केस नहीं हुआ होता तो आज ये घटना नहीं होता, ये दूसरा घटना का मौका नहीं मिलता।
हम्म। हम्म।
अगर वो अंदर होता तो ये घटना का मौका नहीं मिलता।
हम्म। हम्म।
इसके पहले भी आज से दस पंद्रह दिन पहले हमारा लड़का आया था एसी खुलवाने के लिए घर पर, उस पर भी सब हमला बोला, लाठी डंडा, उसका फुटेज भी है, लड़का लोगों के पास फुटेज है, ले लीजिएगा।
हम्म। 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 हम्म।
फिर भी हम थाना पर जा कर के उस समय बोले, ये बताइए हम कम से कम दस मुकदमा किए हैं, अब क्या हमारा मर्डर का इंतजार कर रहे हैं, जो कोई सवांग मर्डर हो जाएगा तब आप अरेस्ट करिएगा।
हम्म। हम्म। देख सकते हैं यहाँ पे पुलिस प्रशासन का भी बहुत बड़ा लापरवाही नजर आ रहा है। अच्छा चाचा, जो डराने का प्रयास कर रहा है, जो आपके दुश्मन है, वो क्या आप लोग भयभीत हैं, डर रहे हैं क्या उनसे?
अब हम लोग क्या भयभीत होंगे, अब हम लोग के पास बचा ही क्या है, किस लिए भयभीत होंगे?
हम्म। हम्म। हम्म।
लाडला तो मेरा चला गया, सूरज मेरा जान का लाडला था, अब उसके सिवाय क्या है?
हम्म। हम्म।
अब हम लोग क्या करेंगे? कुछ भी नहीं, हमारा जान का कुछ भी खतरा नहीं है। पूरा परिवार को आए मार दे, अंजलि को भी मार दे, पूरा परिवार को आ रहा है मैसेज आ रहा है, अभी भी मैसेज आ रहा है, इसको मार देंगे, तू भी वहीं जाएगा जहाँ सूरज गया है।
हम्म। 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 हम्म।
हाँ, कई को मैसेज आ रहा है, हम क्या करेंगे? और दूसरा हम लोगों का क्या उपाय है?
हम्म।
थाना से कोई प्रशासन से सहारा ही नहीं मिल रहा है, दूसरा हम लोगों को उपाय कुछ भी नहीं, आए मार करके चले जाए।
हम्म।
इसके लिए हम लोगों का ये नहीं है।
देख सकते हैं इस परिवार को बराबर डराने धमकाने का प्रयास किया जा रहा है, लोगों को सूचना भेजवाया जा रहा है, घर के पीछे से वार किया जा रहा है, फायरिंग भी किया जाता है। हम लोग यहाँ पे मौजूद थे, हम लोग हम लोगों के सामने ही हुआ ये चीज़, हम तो वहाँ पे थे चाचा, फायरिंग हुआ तो उसके बाद भी कुछ नहीं हुआ, हम लोग हम लोगों के आवाज़ भी उठाने पे।
बहुत भाई थे उस दिन जब मीडिया वाले थे यहाँ, कुछ आदमी तो नहीं भागे, वो तो रुक गए और रुक करके अथी भी, भी बात करके भी दिखाई, देखिए हमारे सामने जो है फायरिंग हो रहा है।
हम्म। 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 हम थे वहाँ पे।
हाँ आप थे ना?
हम्म।
हाँ हाँ, तो आपके आप ही के सामने के बात बहुत लोग थे, लड़का भी सब बता रहा है जी इधर फायरिंग हुआ।
हम्म।
इसके पहले भी तीन चार दिन हुआ, रात में उसके घर के सामने रात में चार फायरिंग हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ, तो फायरिंग करके इधर उधर जा करके मान लीजिए हम लोग का जान खतरा में मैसेज भी भेज रहा है, फायरिंग भी कर रहा है। जब मर्डर करके भागा है, हथियार भी बरामद नहीं हुआ है, हथियार भी उन लोगों के हाथ में है, इधर उधर छिपा हुआ है, कभी भी खतरा हो सकता है।
प्रशासन इस पे जल्द से जल्द संज्ञान ले और इस इनका जो परिवार है इनको जल्द से जल्द सुरक्षा दिया जाए, ताकि इन लोगों का जो है कि डर जो है कि ख़त्म हो और अपराधी को डर लगने लगे। लेकिन यहाँ पे तो प्रशासन मौन है, पता नहीं कब प्रशासन जागेगी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अच्छा, इन चाची से भी बात करने का प्रयास करेंगे कि पप्पू यादव आए थे, क्या कह, कुछ कह के गए पप्पू यादव?
कह के गए जो हम न्याय दिलाएंगे, कह के ही गए कि हम सबको गिरफ्तार करवाएंगे, सुरक्षा भी दिलवाएंगे।
अच्छा। हम्म।
लेकिन कल से तो गए हैं, तब से तो एक पुलिस की गाड़ी आसपास भी कहीं नहीं आई, कुछ नहीं आई।
हम्म।
हमारे लड़के के मारने में जो थाना प्रभारी प्रभात है उसका भी हाथ है।
कुछ नहीं है। अच्छा, प्रभात कहाँ थे? थाना प्रभारी।
हाँ उसका भी, हाँ उसका भी हाथ है।
अच्छा।
पहले पैसा उन लोगों से पूरा लेके बैठ गया अस्थिर।
अच्छा। अच्छा।
वो अगर चाहा होता तो मेरा लड़का नहीं मरा होता।
हम्म।
उससे लगातार छः महीना से हम बोल रहे हैं कि इस पे केस किए हैं हम छः महीना से कि इसको उठाइए, जब तक ये शशि भूषण गिरी को गिरफ्तार नहीं कीजिएगा हमारे लड़कों को जान नहीं मिलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन करेंगे नहीं, हंस के टाल देता है। इसका मतलब है कि बहुत सारा पैसा खा के बैठा हुआ है। क्यों
देख सकते हैं बड़ा आरोप लग रहा है थाना प्रभारी पे, इसीलिए पैसा के कारण नहीं आप लोगों का सुनवाई हो रहा है।
नहीं मिला? हमारा बेटा बचा होता आज, आज शशि भूषण गिरफ्तार हो गया होता।
हम्म।
दो दो रेप केस है, एक लेडीज़ को, एक गांव के लड़के औरत को इतना मार के उसके साथ बलात्कार करने की कोशिश की और भाग दी गई।
अच्छा, आप लोग भी पैसा दिए हैं थाना प्रभारी को?
नहीं, हमारे पास पैसा नहीं है, हमारे पास पैसा नहीं है, इसीलिए तो हमारा सूरज मर गया।
हम्म। हम्म।
हमारे घर में एक नंबर का काम सीसीटीवी का काम है, जो बच्चे करते हैं दाल रोटी खाते हैं, बस यही है।
हम्म।
हमारे पास पैसे नहीं है कि हम थाना प्रभारी को दे, किसी को दे, इसीलिए हमारा बेटा मर गया।
हम्म। आप तो यहाँ के प्रतिनिधि भी हैं, उप मुखिया भी हैं, क्या लग रहा है कि इस सरकार में आपको न्याय मिल पाएगा?
लग तो रहा है, लेकिन मिल जाए तब ना।
हम्म।
लग रहा है पप्पू यादव जब हमारे घर आए, हमें तसल्ली दे के गए हैं, तो लग रहा है कि हमें इंसाफ मिलेगा, लेकिन तबे मिलेगा।
हम्म। हम्म।
हम तो यही मांग करेंगे इसका इसको सस्पेंस करे पहले, थाना प्रभारी को सस्पेंस किया है, इसको नौकरी से निकाला जाए, बस।
अच्छा, सस्पेंड किया जाए। अच्छा, देख सकते हैं किस प्रकार से यहाँ पे लापरवाही थाना प्रभारी का नज़र आ रहा है। उसी के कारण अभी तक जो पूरा घटना हुआ है, अगर संज्ञान में पहले लिया जाता तो हमको नहीं लगता है ये सब कुल घटना होता है। बाकी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।